Good morning student, English में आज न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर इलेवन अ थर्स्टी क्रो। तो स्टार्ट करते हैं reading. In a forest there lived a crow. Once during summer the sun was shining brightly. It was very hot. The crow felt thirsty. In search of water it flew from one place to another but could not find water anywhere. एक जंगल में एक कौवा रहता था। एक बार की बात है, गर्मी में गर्मियों की बात है, जो सूरज है बहुत तेज़ चमक रहा था, बहुत ज़्यादा गर्मी थी उस दिन, और कौवे को बहुत प्यास लगी थी। तो वो पानी की तलाश में इधर उधर घूमा, लेकिन उसे पानी कहीं नहीं दिखा। Suddenly it saw a pitcher in the garden of the house. The thirsty crow became very happy as it found water in the pitcher. It puts it beak, its beak into the pitcher to drink water. Sadly, the water level was very low. It could not drink water. Therefore, it became very sad. The crow was very wise. It hit upon an idea. अचानक उसे एक मटका दिखता है किसी घर के आँगन में, तो वो कौवा बहुत खुश हो जाता है उसे देख के, क्योंकि उसे उसमें पानी दिखाई देता है। वो अपनी चोंच उसमें डालता है, लेकिन वाटर का लेवल जो बहुत नीचे रहता है तो वो पानी नहीं पी पाता। कौवा बहुत उदास हो जाता है, लेकिन कौवे में बहुत ज़्यादा बुद्धिमान था कौवा, तो उसको एक आइडिया आता है। It saw some pebbles lying around. It picked them up and dropped into the pitcher one by one. वो आसपास कुछ पत्थर कंकड़ देखता है पड़े हुए, वो एक एक करके उठाता है और उसको मटके में एक एक करके डालता है। Now the level of water in the pitcher came up. Its beak could easily reach the water. It drank the water happily and flew back to its nest. अब जब उसने पत्थर डाले तो पानी ऊपर आ गया और उसकी चोंच आराम से पानी तक पहुंच गई और उसने पानी पिया और खुशी खुशी वो अपने घोंसले तक पहुंच गया। तो आपको चैप्टर रीड करना है और नीचे वर्ड मीनिंग दे रखी है इसकी, आपको वो राइट करनी है। तो summer the hot season, thirst, desire to drink water, pitcher and earthen vessel, और lying, scattered, pebble, small stones, wise, intelligent. तो अच्छे से आपको वर्ड मीनिंग राइट करनी है और अच्छे से आपको चैप्टर रीड भी करना है। हिंदी में भी आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर इलेवन होशियार चिड़िया। एक थी चिड़िया, नन्ही सफ़ेद, सबको सबकी चहेती थी वह, सभी पक्षियों की प्यारी, वह जंगल में रहती थी। उसी जंगल में एक दुष्ट कौवा और दुष्ट गिलगिल भी रहते थे। जब भी चिड़िया अपने घोंसले में अंडा देती, कौवा या गिलगिल आकर उसके अंडे फोड़ देता। चिड़िया परेशान हो गई, लेकिन क्या करती, इन दोनों का सामना भला वह कैसे करती। आखिर उसने अपना घोंसला दूसरे घने पेड़ पर बनाया। फिर उसने अपने घोंसले में अंडे दिए। यहाँ उसे खतरा कम लग रहा था। कौवे ने चिड़िया के घोंसले की खूब तलाश की, पर उसे पता नहीं चला।
गिलगिल ने खोजबीन की, लेकिन उसे भी सफलता नहीं मिली। एक दिन शाम के समय चिड़िया अपने घोंसले की ओर लौट रही थी। उसने देखा कि कौवा उसका पीछा कर रहा है। चिड़िया घबरा गई। उसने सोचा कि कौवा उसका पीछा करते हुए आकर घोंसला देख लेगा, फिर मौका पाकर सभी अंडे फोड़ देगा। घोंसले में अंडे थे, इसलिए वह अपना घोंसला तुरंत नहीं बदल सकती थी। चिड़िया ने काफ़ी सोच विचार किया। उसके बाद फिर उसे एक उपाय सूझा। उसने होशियारी से अपने उड़ने की दिशा गिलगिल के घोंसले की ओर कर ली। कौए को इस बात का पता नहीं चला। चिड़िया गिलगिल के घोंसले के पास पहुंचकर बैठ गई। कौए को लगा चिड़िया का घोंसला यही है। वह खुश होकर चला गया। कौए के जाने के बाद चिड़िया अपने घोंसले की ओर उड़ गई। अगले दिन कौए ने चिड़िया का घोंसला समझकर गिलगिल के घोंसले पर हमला कर दिया। गिलगिल के सभी अंडे फूट गए। जब गिलगिल वापस लौटी तो उसने अंडे फूटे देखे। उसकी एक सहेली ने बताया कि यह करतूत कौए की है। गिलगिल को कौए पर बहुत गुस्सा आया। गुस्से से भुनभुनाती गिलगिल ने कौए को ढूंढ निकाला। वह कौए पर टूट गई। दोनों बुरी तरह घायल हो गए। फिर छपटा छटपटाकर दोनों मर गए। अपनी होशियारी से चिड़िया ने दोनों दुष्टों से छुटकारा पा लिया। वह बहुत खुश थी। आपको चैप्टर रीड करना है आज, चैप्टर इलेवन। और इसके शब्दार्थ आपको राइट करने हैं। तो फर्स्ट है आपका नन्ही, छोटी, सामना, मुकाबला, सफलता, कामयाबी, हमला, चढ़ाई, आक्रमण, दुष्ट, परेशान करने वाला, तलाश, खोज, उपाय, तरकीब या फिर हल, करतूत, कार्य या काम। अच्छे से राइट करेंगे, लर्न भी करेंगे और चैप्टर भी रीड करना है। मैथ्स में आज हम पेज नंबर 101 करेंगे, write the fraction which is shaded. तो इसमें आपको फ्रैक्शन कैसे लिखते हैं, पहले आप काउंट करेंगे कितने पार्ट्स में डिवाइड है। One two three four part में डिवाइड है। और जो कलर पार्ट है, one two three colour part है, तो आपको थ्री ऊपर लिखना है और टोटल आपके कितने हैं, फोर, तो आपको फोर यहाँ लिखना है। इसी तरीके से यहाँ टू पार्ट में डिवाइड है ट्रायंगल, तो आपको टू नीचे लिखना है और कलर कितने में हो रहा है आपका वन में, तो वन लिखेंगे। अब आप नेक्स्ट देखेंगे रेक्टेंगल कितने पार्ट में डिवाइड है, थ्री पार्ट्स में डिवाइड है, तो आप नीचे यहाँ पे थ्री लिखेंगे और कलर कितने पे है, वन पे, तो आप वन लिखेंगे। इसी तरीके से आपको नीचे वाले भी करने हैं। पहले आप देखेंगे जो, जो भी फिगर है वो कितने पार्ट में आपका डिवाइड है, फोर पार्ट में डिवाइड है, तो नीचे फोर लिखेंगे और जो कलर है वो आपको ऊपर लिखना है। तो अच्छे से आपको ये राइट करनी है और इनकी प्रैक्टिस करनी है।
कंप्यूटर में आज हम चैप्टर फाइव पढ़ेंगे ऑपरेटिंग अ कंप्यूटर। तो चैप्टर फाइव में स्टार्ट करते हैं। In the previous chapters we have learn different things about the computer. In this chapter we will learn about how to operate computer. पहले आपने कंप्यूटर के पार्ट के बारे में, कीबोर्ड वगैरह बहुत चीज़ आपने पढ़ी कंप्यूटर के बारे में। इधर हम पढ़ेंगे कि कंप्यूटर को ऑपरेट कैसे करते हैं, कैसे चलाते हैं। तो फर्स्ट है आपका how to start a computer. Computer को हम स्टार्ट कैसे करते हैं, तो कुछ स्टेप्स दिए हैं आपको, उनको फॉलो करके हम कंप्यूटर को स्टार्ट कर सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेप है आपका insert the computer plug into the socket and switch on the main power supply button. सबसे पहले जो कंप्यूटर का प्लग होता है उसको आप सॉकेट में लगाएंगे और स्विच ऑन करेंगे, जो आपका मेन पावर बटन होता है। उसके बाद आप switch on the UPS button. A UPS provides electricity backup even if the electricity is cut. उसके बाद आप यूपीएस का बटन ऑन करेंगे। यूपीएस क्या करता है, वो इलेक्ट्रिसिटी को बैकअप प्रोवाइड करता है। अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं भी, अगर लाइट नहीं भी है तब भी वो इलेक्ट्रिसिटी का बैकअप करता है यूपीएस। आपका थर्ड पॉइंट है switch on the power supply button of the CPU. उसके बाद आप सीपीयू का पावर सप्लाई बटन ऑन करेंगे और लास्ट आप क्या करेंगे, switch on the monitor button and wait for some time. आप मॉनिटर का स्विच ऑन करेंगे और कुछ देर के लिए आप वेट करेंगे। You will find a welcome screen of Windows. आप विंडो की welcome screen पे चले जाएंगे अगर आप थोड़ी देर वेट करेंगे मॉनिटर का बटन ऑन करके। Later on you will find another screen known as desktop. उसके बाद आप एक अनदर स्क्रीन पाओगे जिस जिसे हम क्या कहते हैं, डेस्कटॉप। नीचे है आपके how to turn off a computer. तो स्टेप फर्स्ट स्टेप का click on the start button. सबसे पहले आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे। आपका स्टार्ट बटन दे रखा है, देखिए ये दे रखा है आपका स्टार्ट बटन, आप इस पर क्लिक करेंगे and then click turn off the computer option. उसके बाद जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे शट डाउन ऑप्शन आएगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। The computer shows a turn off computer window. तो एक कंप्यूटर विंडो दिखाई देगी आपको, आप उस पर टर्न ऑफ पे क्लिक कर देंगे और लास्ट में आप लिख दोगे click on turn off button. आपका एक टर्न ऑफ बटन होगा, आप उस पर क्लिक कर देंगे। तो सबसे पहले आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको कंप्यूटर ऑप्शन पे क्लिक करना है। स्टार्ट बटन पे आपको कंप्यूटर ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, कंप्यूटर आपको एक टर्न ऑफ कंप्यूटर विंडो दिखाएगा, विंडो दिखाएगा, उसमें आपका एक टर्न ऑफ बटन होगा, आपको उस पर क्लिक करना है, तो आपका कंप्यूटर ऑफ हो जाएगा। आगे है आपका give it some time till the computer get switched automatically. कुछ टाइम दें उसको जब तक कंप्यूटर अपने आप बंद नहीं हो जाता, थोड़ी देर रुकना है आपको। Now switch off the monitor power button. अब आपको स्विच मॉनिटर पावर बटन का स्विच ऑफ करना है और आपको यूपीएस का भी स्विच ऑफ करना है और मेन पावर सप्लाई बटन भी ऑफ कर देना है। तो आपके ये सिक्स स्टेप हैं आपके टर्न ऑफ the computer और आपके फोर स्टेप हैं टर्न ऑन the computer के।
तो अच्छे से आपको चैप्टर एक बार रीड करना है और नीचे आपके एमसीक्यू दिए हैं। The first step to switch on a computer. तो फर्स्ट स्टेप क्या है आपका? मेन पावर बटन को आप ऑन करोगे। सेकंड है आपका a blank supplies electricity backup to computer in case of electricity is cut. आप इलेक्ट्रिसिटी बैकअप कौन देता है कि इलेक्ट्रिसिटी कट हो तब भी? तो आपका आंसर इसमें यूपीएस। लास्ट है आपका we click on blank button to shut down the computer. तो turn on, turn off, power, तीन ऑप्शन है, आपका आंसर आएगा टर्न ऑफ। तो आपको एमसीक्यू राइट करने हैं कंप्यूटर में।